हेलो बेटा जी, कैसे हो? Welcome to eL Academy. My name is Manoj Rana. हम कर रहे हैं class nine theorem series और CHAPTER चल रहा है हमारा circles बेटा जी। और जो theorem है ये हमसे कह रही है बेटा, the sum of either pair of opposite angles of a cyclic quadrilateral is one eighty degrees. अब क्या मतलब है इसका? सिंपल हमें ये कह रहा है कि अगर मान लो हमारे पास एक cyclic quadrilateral है जैसे कि ए बी सी डी है, तो इसके जो ऑपोजिट एंगल्स हैं जैसे ए और सी हैं, इसका सम जो है ये वन एटी डिग्री होगा और बाकी जो दो हैं हमारे पास बी और डी, इनका भी वन एटी डिग्री होगा। तो इनको अगर प्रूव करना है तो बहुत ही सिंपली हम कर सकते हैं डिग्री मेजर theorem के हिसाब से। कैसे करते हैं मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ बेटा जी, जो आपके नोटबुक और एग्जाम शीट्स में भी काम आएगा अगर ये theorem आपके पास आ जाती है। तो इसमें बेटा जी हमारे पास गिवन में क्या है? गिवन में हमारे पास सिंपल एक cyclic quadrilateral है, cyclic quadrilateral A B C D. अब इसमें हमने प्रूव क्या करना है? हमने प्रूव करना है angle A plus angle C जो है ये वन एटी डिग्री है, और दूसरी चीज हमने प्रूव करनी है एंगल बी एंगल डी, ये जो है इसका सम वन एटी डिग्री है। एक भी आप प्रूव कर देंगे तो दूसरा जो है वो सिमिलरली लिख के हो जाएगा। कंस्ट्रक्शन क्या करनी है, जो सेंटर है बेटा उस सेंटर से आपने जो बाकी के दो वर्टिसेस हैं, अगर आपने ए और सी को यहाँ पर प्रूव करना है तो बाकी के दो वर्टिसेस यानी बी और डी उनको ज्वाइन करना है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ we join O B and O D. जो प्रूफ है वो प्रूफ क्या होगा? प्रूफ की जो शुरुआत है वो डिग्री मेजर theorem है बेटा। तो डिग्री मेजर theorem के हिसाब से अगर हम चलें तो सबसे पहले तो हमारे को वो डिग्री मेजर theorem ही लिखनी पड़ेगी। तो सबसे पहले वही लिखते हैं, angle subtended by an arc at the center is double the angle made by the same arc in the alternate segment। तो ये तो है ये हमारी सिंपल डिग्री मेजर theorem. अगर आपने ncert वाली लैंग्वेज लेनी है तो आप वो भी ले सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। मेन है कि आपको ये वाली स्टेटमेंट देनी है बेटा। अब अब अगर मान लो हम लेते हैं बी डी आर्क, लेकिन हम लेते हैं माइनर। माइनर होती है बेटा जिसका वन एटी डिग्री से छोटा एंगल हो। तो अगर हम देखें तो ये वाला एंगल जो है ये वन एटी डिग्री से छोटा है बेटा, और ये जो एंगल है ये रिफ्लेक्स एंगल है जो वन एटी डिग्री से बड़ा है। तो अगर हम लेते हैं माइनर आर्क, तो जो मेजर आर्क है उसमें हमारे पास पॉइंट होना चाहिए, ये वाला सेगमेंट जो है इसमें होना चाहिए पॉइंट। अगर हम यहाँ पर मेजर आर्क लेंगे तो जो हमारे पास अल्टरनेट सेगमेंट है वो ये होगा।
तो यहाँ पर अगर हम देखें बेटा तो एंगल बी ओ डी अगर हम देखें तो एंगल बी ओ डी जो है ये हमारे को इक्वल मिल जाएगा ट्वाइस ऑफ एंगल ए के, इस वाले एंगल के ये वाला एंगल डबल मिलेगा। तो ये चीज़ हो गई। और दूसरी चीज़ जो है वो हमारे को क्या मिलेगी, वो यही वाला एंगल अगर हम रिफ्लेक्स देखें बेटा, रिफ्लेक्स मतलब बी ओ डी ये एंगल लिया था हमने, इसका रिफ्लेक्स ये वाला हो गया। तो reflex angle B O D अगर हम लेते हैं तो ये हमारे को मिल जाएगा ट्वाइस ऑफ एंगल सी के। अब इसे हम लेते हैं इक्वेशन वन, इसे हम लेते हैं इक्वेशन टू और इन दोनों को हम ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर लिख देते हैं एडिंग वन एंड टू। अगर हम यहाँ पर जोड़ते हैं तो एंगल बी ओ डी ये जुड़ जाएगा reflex angle B O D के और ये इक्वल हो जाएगा twice of angle A plus twice of angle C के। अब यहाँ पर अगर हम देखें बेटा तो कोई भी एंगल अगर हम लेते हैं और उसके साथ में उसी का रिफ्लेक्स हम जोड़ देते हैं, तो अगर एंगल प्लस रिफ्लेक्स करोगे तो थ्री सिक्सटी डिग्री आएगा। तो यहाँ पर हमारे पास थ्री सिक्सटी डिग्री इक्वल हो गया, अगर हम यहाँ पर टू कॉमन ले लें तो एंगल ए प्लस सी के। तो अब मुझे नहीं लग रहा कि मुझे आपको समझाने की ज़रूरत है कि ये टू जो है वो दूसरी साइड जाने वाला है। ये तो बहुत ईजी हमारे पास एंगल ए प्लस सी जो है ये आ गया three sixty degree divided by two that is one eighty degree. तो ये हमारे पास जो है यही हमने मेन प्रूव करना था, हमने एंगल ए और एंगल सी का सम जो है वो वन एटी डिग्री देना था। और सिमिलरली लिखकर हम लिख सकते हैं similarly angle B plus angle D is equal to one eighty degrees. और यही दो हमारे को स्टेटमेंट जो है क्योंकि प्रूव करनी थी तो हम लास्ट में हमारी जो सबसे सेटिस्फैक्ट्री स्टेटमेंट है हेंस प्रूव्ड ये लिखेंगे और हमारी theorem जो है वो ख़त्म बेटा। तो बेटा अगर मेरा समझाने का मेथड, मेरे करने का तरीका अगर आपको पसंद आया हो तो please like share and subscribe, ताकि आगे आने वाली क्लासेस में अलग अलग चैप्टर्स हम साथ में कर सकें।
So friends, that's it for this video. If you want to know about our latest uploads, please subscribe the channel and press the bell icon, and please share the tutorial with your friends to help them. I will see you in the next video. Bye bye, take care.